आज बनाएँगे बहुत ही टेस्टी paobhaji एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल और इसे बनाने का तरीका भी बिल्कुल सिंपल है और बनाएँगे सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट में। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक प्रेशर कुकर लेना और इसमें डाल देना एक चम्मच के जितना बटर। बटर जब अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें सारी सब्जियाँ जो कि पहले से मैंने कट कर ली थी, तो यहाँ पे एक कप के करीब गोभी ली है, एक कप के जितनी हरी मटर ली है, साथ में एक कप के जितना बीटरूट यानी कि चुकंदर लिया है और एक कप के जितनी ही गाजर ली है। लगभग सब्जियों की क्वांटिटी बराबर ही होनी चाहिए। अब यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आलू डालने से इसका जो paobhaji का टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा आता है। सभी सब्जियों को एक बार अच्छे से मिला देंगे ताकि बटर में इन सब्जियाँ जब एक बार भुन जाती हैं तो इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें डालेंगे चौथाई चम्मच के जितना हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच के करीब नमक। इससे सब्जियाँ बहुत ही अच्छे से गल जाएँगी। एक चम्मच भरकर paobhaji masala. अब इन मसालों को भी बटर के साथ सब्जियों में एक बार अच्छे से मिला देना है और एक मिनट के लिए इन्हें अच्छे से भून लेना है। ये वाला प्रोसेस करेंगे तो एकदम मार्केट जैसी ही हमारी paobhaji बनकर तैयार होगी और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी। तो सारी सब्जियाँ हमने अच्छे से भून ली हैं। अब इसमें डालेंगे हम दो कप के जितना पानी, या फिर इस तरीके से पानी डालिए कि सब्जियों के बराबर ही पानी रहना चाहिए, सब्जियों के ना ऊपर और ना ही नीचे, इस तरीके से पानी होना चाहिए सब्जियों के लेवल में ही। बस ढक्कन लगा देंगे और इसे बंद कर देंगे और इसमें आने देंगे दो सीटियाँ। दो सीटियाँ आने का इंतज़ार करेंगे और दो सीटियाँ आने के बाद हमें इसका प्रेशर निकाल देना है। दो सीटियाँ आने के बाद हमने इसका प्रेशर निकाल दिया और ये देखिए सब्जियाँ अच्छे से पक गई हैं। इन्हें हम मैश कर रहे हैं तो ये अच्छे से मैश हो रही हैं। बस इस तरीके से हमारी सब्जियाँ पकी होनी चाहिए। अब यहाँ पे एक कढ़ाई ली है, इसमें डालेंगे बटर। तो ये ना मार्केट का बटर नहीं है, घर का ही बटर बनाया हुआ है जो कि इस paobhaji को और भी ज़्यादा टेस्टी बना देगा। तो इसमें बटर डाला है और रेगुलर ऑयल डालेंगे जो भी आप यूज़ करते हैं। आधा बटर आधा तेल का इस्तेमाल करिए या फिर आप पूरे ही बटर में इसे बना सकते हैं। जब ये तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें एक चम्मच भरकर ज़ीरा डाल देंगे। जीरा जब अच्छे से चटक जाए बढ़िया से तब उसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज। paobhaji में जितना हो सके उतना आप बारीक प्याज कट करिएगा, इससे जो paobhaji का टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो प्याज को अच्छे से भून लिया एक मिनट के लिए। अब उसमें कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, पर जो जब हम इनकी हरा एकदम फ्रेश अदरक और लहसुन डालते हैं तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहें तो ट्राई करके भी देख सकते हैं। अब यहाँ पे डाल देंगे बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और प्याज के साथ शिमला मिर्च और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि हमें इसका बहुत कलर नहीं लाना है, बस सब्जियों को पका लेना है। अच्छे से प्याज और शिमला मिर्च पक गए हैं, तब इसी में साथ में डाल देंगे टमाटर। तो यहाँ पे दो टमाटर का यूज़ किया है, जिन्हें हमने बारीक कट कर लिया है और इन्हें भी अच्छे से मिला देंगे। टमाटर जल्दी से गल जाए तो इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। ध्यान रखिएगा कि नमक हमने पहले भी यूज़ किया हुआ है, तो नमक अपने हिसाब से डालिएगा। अब यहीं पे डाल देंगे साथ में मसाला। तो सबसे पहले डालेंगे डेढ़ चम्मच के करीब देगी मिर्च पाउडर। इससे जो paobhaji में कलर आएगा वो बहुत ही अच्छा आएगा। अब हमने एक चम्मच के करीब pao bhaji masala पहले डाला था, तो दो चम्मच अब डालेंगे, क्योंकि paobhaji में सिर्फ pao bhaji masala ही यूज़ करेंगे और हमें कोई स्पेशल मसाले नहीं यूज़ करने हैं। मसाले डालकर अच्छे से हमें इन्हें मिलाना है और मसालों को इन प्याज टमाटर के साथ अच्छे से भूनना है। इस तरीके से दबाते जाएंगे ताकि टमाटर और प्याज अच्छे से गलते भी जाएं और ये भुनते भी जाएं। इस टाइम ना इस मसाले की खुशबू इतनी ज़बरदस्त आ रही है कि मैं क्या ही बताऊं। और ये देखिए मसाला कितना अच्छे से भुन गया है, मसाले ने अपना तेल अच्छे से छोड़ दिया है, यानी कि मसाला हमारा एकदम परफेक्ट पककर तैयार है। अब जो हमने सब्जियों को बॉईल करके रखा था वो डाल देंगे। इससे ना जो घंटों लगते हैं paobhaji बनाने में, वो घंटों वाला समय नहीं लगेगा, बहुत ही जल्दी ये paobhaji बनकर तैयार हो जाएगी। अब सब्जियों को डालकर इन्हें अच्छे से मिलाना है और जो मैशर होता है ना, पोटैटो मैशर, उससे हमें इन सब्जियों को अच्छे से मैश करना है, क्योंकि ये सारी सब्जियां अच्छे से उबली हुई हैं तो इनको मैश करने में हमें बहुत टाइम नहीं लगता है, ये फटाफट से मैश हो जाते हैं। घंटों का काम अगर मिनटों में चाहिए तो एक बार मेरे इस तरीके से paobhaji को बनाकर देखिएगा। और ये देखिए कितने फटाफट से सब्जियां अच्छे से मिक्स हो गई हैं, सब्जियां गल गई हैं बढ़िया से। और ये देखिए बस paobhaji में हमें इतनी ही सब्जियों को मिक्स करना है और थोड़ा सा मिक्स इसे बाद में देंगे ताकि जो ये छोटे-छोटे टुकड़े दिख रहे हैं वो भी ख़त्म हो जाएं। अब इसमें डालेंगे आधा कप के जितना पानी, क्योंकि अभी ये paobhaji ना बहुत ज़्यादा थिक लग रही है और ये जैसे ठंडी होती है वैसे ही ये थिक होती चली जाती है। तो इसमें आधा कप पानी डालकर इसे हमें अच्छे से पकाना है, अच्छा सा उबाल देना है। अब पानी डालकर हमें इसे अच्छे से मिला दिया है और इसे उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। तो ये इसे हमने लगभग तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है, बढ़िया सा उबाल आ गया है। अब इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी, जो कि इस paobhaji की जान होती है। कस्तूरी मेथी डालकर साथ में एकदम फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया डालकर इन्हें हमें अच्छे से मिला देना है। सारी चीज़ें अच्छे से मिला देनी है, लेकिन एक अभी इसका सीक्रेट बाकी है, अभी ये paobhaji बनकर नहीं तैयार हुई है।
तो अभी इसका एक सीक्रेट बाकी है, जो कि इसमें डालेंगे एक बहुत ही बढ़िया शानदार वाला तड़का। तो ये देखिए paobhaji एकदम बनकर तैयार है। अब हमने बटर को गरम किया, उसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर देगी मिर्च। इससे कलर भी बहुत अच्छा आएगा और जो इसका टेस्ट आएगा वो भी एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल आएगा। तो इस तरीके से हमने paobhaji में वो तड़का डाल दिया और एक बार अच्छे से मिला देंगे। अब इसका टेक्सचर देखिए paobhaji का, है ना बिल्कुल एकदम ढाबा रेस्टोरेंट स्टाइल, बिल्कुल एकदम बहुत ही बढ़िया सी paobhaji बनकर तैयार हुई है। अब बनाएंगे पाव, जो कि बिल्कुल एकदम मार्केट स्टाइल बनाएंगे। तो तवा गरम किया है, तवे पे डाल दिया है बटर। जब बटर अच्छे से गरम हो जाए तो धनिया पत्ती डाल देंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा paobhaji जो हमने बना कर रखा है। इससे जो टेस्ट आता है ना पाव में, वो बिल्कुल ही मार्केट जैसा आता है। तो इस तरीके से हमने एक बार अच्छे से मिला दिया है चम्मच से। अब हम इसमें सेकेंगे पाव। तो मेरे यहाँ पे ये गोल वाले पाव मिले हैं, जो रेगुलर पाव आते हैं वो नहीं मिलते हैं, तो मैंने इन्हीं को बीच से कट कर लिया है और इन्हें इस तरीके से तवा में लगा दिया है। और गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए हमें इन्हें ऊपर से नीचे से दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेना है। ऊपर साइड भी हल्का सा बटर लगाएंगे ताकि ये दोनों तरीके से बहुत ही अच्छे से सिक सकें। तो ये देखिए हमारे पाव एकदम रेडी हैं और दिखने में भी बड़े ही अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही शानदार खुशबू भी आ रही है। अब अपनी हम paobhaji की प्लेटिंग करते हैं। तो बस इसे सर्व करिएगा अपनी मनपसंद तरीके से और इसका मज़ा लीजिए घर में ही। बाहर हम जाते हैं सौ डेढ़ सौ रुपए की एक प्लेट खा के आते हैं, पेट भी नहीं भरता और ना ही मन भरता है। घर में अगर आप सौ डेढ़ सौ रुपये खर्च करके paobhaji बनाएंगे तो पूरी फैमिली के साथ खाएंगे, बहुत ही टेस्टी। और जो चीज़ें ना हम घर में बना के खाते हैं उन चीज़ों की खुशी भी अलग मिलती है और बच्चों के लिए भी ये फेवरेट हो जाती है। तो एक बार इस तरीके से paobhaji बनाकर देखिएगा। मेरे घर में सभी को इतनी ज़्यादा पसंद आई कि सभी ने इतने मज़े से खाई कि मैं एक बार नहीं बार-बार बनाऊंगी।